सर स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पर एक बार आपका और आपके फ़र्म का लोकेशन बताई सर मैं लालाराम जाट और चोमू से विलोग करता हूं चोमू में छोटा सा गाँ है सिंगोध खुर्थ वहां से अपनी लोकेशन है और हम लोग चार साल से सिरोई पर काम कर रह ब्रेडर इसके बारे में तोड़ सी क्या डिटेल है यह सर अपनी जो फेमस बकरी है मेरे बाड़े की बतक बतक है कि वह जब चलती है तो बहुत जो जर्दा तरीके चलती है और जो कवर्ड जो यह साथ डिग्री एंगल है यह बहुत बहत बहतरी नहीं है उसमें पुरानी इसका यह सोथ sabemos इसकी इसकी क्या इतना व्यक्यन होद बैड़े सब्सक्राइब अपना को वो काम तो है नहीं हां बाकी बच्चा एकदम यह भी सालीन एकदम अपने घरकाई है मतलब वो जो अपना पहले वाणा बरेडर था उसका यह रिजल नहीं है अपने बच्चे इस बच्चे सुख जी का नहीं है अच्छा यह आपको डेटेल देंगा उस जैसे अगर आप लगाना चाहिए बिल्कुल सर जो एक ब्रेडर में होने चाहिए वह सारे के सारे फिचर यह कर रहा है सब अपने जो बड़ा बच्चा कावर किया ना वह अजमेरा में यह सिरोई में यह एक चीज यह आप देखेंगे यह रोमन नोज थोड़ा कम होगा इसमें बच्च क्वालिटी है ऐसा नहीं कि इसमें कम है वो एक तोड़ सा वो एक ट्रेंड बन गया और वैसे बिल्कुल क्वालिटी अगर अथी होना तो उसमें वह पूरे फिचर इस बच्चे यह बागी बच्चे हैं बहुत वैसे बिल्कुल वेवार में बहुत नेचर वाई बहुत बिल्कुल पूरे रवाम में खड़ाया अपने में खड़ा रणे का तरीका ही एक जो होता है वो बिल्कुल इसमें है सर बहुत अच्छा सर बहुत अच्छी जानकर इदी व्रेडर के बारे में थैंक्यू धनेवास सर मिलते अगले वीडियो में